तो अक्टूबर नवंबर के दौरा आन दक्षिल की तरफ सूर्य के आबासी गती के कारण मोंसून गती या निम्न दाब वाला गत्र उत्तर दूरी मैदानों के उपर शितिल हो जाता है दक्षिल, पस्चिम, मोंसून, सितिल हो जाते हैं तथा धीरे धीरे पीछे की और हटने लगते हैं अक्टूबर के प्रारम में मोंसून प्रवने उत्तर के मैदान से हड़ जाती है अक्टूबर और नवंबर में महीने गर्म होते हैं वर्षा रितू से शीत रितू में परिवर्तन हो जाता है उच्चतापमान एवं आदृता वाली अवस्था के कारण दिन का मौसम सहन करना मुश्खिल हो जाता है तो नवंबर के प्राराम में उत्तर पस्चिम भारत के ऊपर निमनदाब वाली अवस्था बंगाल की खाड़ी पर इस्थांतरित हो जाती है ये चक्रवर्ती निमनदाब से संबंदित होता है तो कि अंडमान सागर के ऊपर उत्पन होती है इससे बहुत भारी नुकसान भी हो सकता है और बहुत भारी वर्षा होती है जिसकी वज़ा से लोगों की जान भी चली जाती है कहीं ये बहुत विनाशकारी है और बड़े पैमाने पर नुकसान पहुचाती है तो यह आप देख सकते हैं कि कैसे जो है विंड्स हमारी जा रही है पहले यहां से स्टार्ट होई है एक से पंदरा यहां पहुची फिर एक अक्टूबर इस तरह से यह पंदरा नवंबर दिसंबर तक सारी चली जाती है यहां से तो आईए कोश्चन्स करते हैं शूर्य की किस गती से मौनसून पीचे हटने लगता है अक्टूबर और नवंबर के महीनों में मौनसूनी हमाए पीचे हटने लगती है जो कि इस समय सूर्य की दख्षिर पस्चिम गती के कारण गंगा के मैदानों पर दवाब जो है उसमें मौनसून ट्रफ मजूद होता है और कमजोर होता है उच्छ कट बन दिये चकरवत जैसे विनाशारी है तो उश्ण कट बन दिये चकरवत के लिए इंधन जल वाश्प और उश्ण महासागर से उपर की हवा में मुख्य रूप में समुद्र की सता से वाश्पी करण द्वारा प्रदान किया जाता है जैसे गरम नम हवा उपर उठती हैं फैलती और ठंडी होती है जल्दी से संत प्रंथ हो जाती है और जल वाश्प के संगनन के मद्दे से गुप्त गर्मी छोड़े जाती है अब तीसरा प्रेशन उत्तरी भारत में अक्टूबर नवंबर के दिन आसही निये क्यों होते हैं अक्टूबर नवंबर के महिने गर्म बर्सात के मौसम से शुश शर्दी की स्थिती में संक्रमण की अफ़दी बनाते हैं उच्छतापमान और आदरता की स्थितियों के कारण दिन के समय काफी तमनकारी हो जाता है मार्च की शुरुआत में मौनसून उत्री मैदानों में वापस आ जाता है सही है या गलत है ये सही नहीं है आ सकते है दक्षिर पस्चेम हवा एक अमजोर होने के कारण मौनसून पीछे अड़ जाता है सही है या गलत है ये सत्य है तो इस तरह से आप ये वक्षीट करेंगे अब हम मिलेंगे अगली वक्षीट के सांग तब तक के लिए बाई एवरीवन चैनल को लाइक, सस्क्राइब और चियर करेंगे